Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपका दोस्त Preet Mahajan और welcome है आपका मेरी एक नई वीडियो में, जिसमें मैं आज आपको बताने वाला हूं मेरे नए एक्शन कैम के बारे में, जो कि है SJ6legend 4K camera. तो दोस्तों, पहले आप सोच रहे होंगे कि actioncamera ही क्यों। तो दोस्तों, कभी ऐसा हुआ है कि आप कहीं हॉलीडेज़ पे गए हैं या ट्रैकिंग कर रहे हैं या फिर बाइक, कार या साइकिल चला रहे हैं या फिर किसी अंडर वाटर स्पोर्ट्स में आप हो और कोई ऐसा मोमेंट था जो आप कैप्चर करना चाहते थे और नहीं कर पाए, क्योंकि उस वक्त आपके पास वो कैमरा नहीं था या फिर ऐसा कोई डिवाइस नहीं थी जिससे आप उसको कैप्चर कर पाए। तो दोस्तों, उन सब का जो सॉल्यूशन है वो है ये actioncamera. So actioncamera ही क्यों? क्योंकि actioncamera स्मॉल होते हैं साइज़ में, कंपैटिबल होते हैं, लाइट वेट होते हैं और बहुत सारे फीचर्स आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिलते हैं। और दोस्तों, आप ये actioncamera को आप अपने बाइक या फिर आप अपने साइकिल के हैंडल पे लगा सकते हैं, आप इसे as a dash cam use कर सकते हैं अपनी कार में, और आप इसको अपने हैंड पे भी टाई कर सकते हैं, अपने चेस्ट पे टाई कर सकते हैं, और आप इसको अपना ट्राइपॉड में भी आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने भी आज तक ऐसे कोई मोमेंट्स मिस करे हैं जो आप नहीं करना चाहते थे during any of these actions, तो आपको भी एक actioncamera लेना चाहिए। लेकिन actioncamera लेने से पहले आपको पता होना चाहिए कि actioncamera के फीचर्स क्या-क्या हैं, क्या specifications होती हैं और actioncamera लेने से पहले किन बातों का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आपको मार्केट में या ऑनलाइन बहुत सारे actioncamera मिलेंगे और आपको पहचानना मुश्किल हो जाएगा कि कौन सा actioncamera अच्छा है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ये सब फीचर्स, specifications और इस बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। और जो दोस्त मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कि हमें इस बॉक्स में क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस कैमरा के बॉक्स से। सो, यहाँ आप देख रहे हैं सबसे पहले कि SJCam के साथ यहाँ लिखा हुआ है Wi-Fi. सो Wi-Fi से क्या मतलब है और ये क्या एप्लीकेशन पे काम करता है, ये मैं आपको बताऊंगा आगे। और यहाँ आप देख रहे हैं ये कैमरा 30 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंट है, यानी अगर आप अंडर वाटर इसको यूज़ कर रहे हैं तो 30 मीटर वाटर रेजिस्टेंट रहेगा ये। दो स्क्रीन के साथ ये आता है, फ्रंट एंड बैक, और गायरो स्टेबलाइजेशन के साथ है, which is a very important feature, और 4K resolution.
साथ ही साथ आप देख रहे हैं यहाँ पर जो इस कैमरे में, इस बॉक्स में जो जो हमें accessories मिल रही हैं वो यहाँ मेंशन है। सो, दोस्तों आप ये जो ऐप देख रहे हैं यहाँ पर ऐप का क्यू आर कोड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आप आगे वीडियो में देखेंगे कि इसका क्या फीचर है। तो ये यहाँ पर दो क्यू आर कोड दिए हुए हैं हमने हमें आईओएस और एंड्रॉयड के लिए। और उसके बाद यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन है। सो, जैसे कि आप देख रहे हैं इमेज सेंसर 16 मेगापिक्सल है, लेंस मेंशन है, रेजोल्यूशन क्या क्या है, वीडियो के रेजोल्यूशंस और इमेज के रेजोल्यूशंस दोनों, और कौन कौन से फॉर्मेट्स ये प्ले करता है। और इसमें हमें एक बैटरी मिलती है 1000 थाउजेंड एम ए एच की रिमूवेबल बैटरी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप देख रहे हैं यहाँ पर स्टोरेज, इसमें लिखा है supports up to one twenty eight G B micro S D cards but selected. So guys, आपको ये जो अभी स्क्रीन में जो एक एस डी कार्ड दिख रहा है ये मैंने लिया था मार्केट से और कुछ सेलेक्टेड कार्ड्स ही इसमें चलते हैं। सो मेक श्योर जब भी आप कोई एक्सटर्नल एस डी कार्ड लें तो मेक श्योर वो आप सेलेक्ट करके लें। और कनेक्शंस और ऑपरेटिंग सिस्टम। सो दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस कैमरा के प्राइस से। सो, दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं कैमरा, ये मैंने लिया है मार्केट से, वो मुझे पड़ा है नाइन्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का विद वन ईयर Warranty, और साथ ही साथ मैंने इसको प्रॉपर बिल पे लिया है। सो, पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों वो है कि जब भी आप ये कैमरा लें, चाहे वो आप ऑनलाइन लें या फिर आप मार्केट से लें, सो मेक श्योर आप प्रॉपर Warranty और प्रॉपर बिल के साथ लें। चलिए एक बार इसको अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि इसमें हमें क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। सो, दोस्तों यहाँ पर मैंने बॉक्स को अनबॉक्स कर लिया है और इसमें जो जो accessories थी मैंने इसको बाहर निकाल लिया है सो that हमारा टाइम बचे unboxing में। तो ये हमारा कैमरा, तो इसके फीचर्स यूसेज हम बाद में समझेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमें क्या क्या मिल रहा है साथ में। तो ये है इसका वाटरप्रूफ केस जिसको आप अंडर वाटर यूज़ कर सकते हैं। ये है फ्रेम माउंट जो इसमें आप लगा सकते हैं और इसको फिर आप बाइक पे या साइकिल पे जहाँ एडजस्ट करना चाहें एडजस्ट कर सकते हैं। ये हमारे कुछ ब्रैकेट्स जिसको आप 360 डिग्री रोटेट कर सकते हैं और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये पीछे थ्री एम का स्टिकर है जिसको आप हटा के इसको स्टिक कर सकते हैं। तो हमें दो ऐसे यहाँ पर ब्रैकेट्स मिल रहे हैं, एक आप देख रहे हैं प्लेन है और एक ये थोड़ा आर्क है। सेम हमें यहाँ पर माउंट्स मिल रहे हैं दो, जो कि एक प्लेन है और एक थोड़ा आर्क शेप में है। और ये है हमारा लेंस कवर जिसको आप लेंस पे लगा सकते हैं, जिससे आपका लेंस प्रोटेक्टेड रहेगा। ये हमारा साइकिल माउंट जिसको आप साइकिल या बाइक के हैंडल पे लगा सकते हैं यहाँ पर।
ये हमारा फिक्स्ड बेस, ये है इसकी चार्जिंग वायर और ये है इसका एक टच बैकडोर। सो अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं let's suppose under water में, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं सो that जो पीछे का जो आप ये बैक स्क्रीन देख रहे हैं, ये अगर आप वाटरप्रूफ केस में लगाओगे तो ये टच काम नहीं करेगा। तो इसके लिए आप ये लगा सकते हैं, बट आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, जब आप इसको लगाएंगे तो जो वाटर रेजिस्टेंट है जो कि थर्टी मीटर्स था, वो सिर्फ यहाँ पर थ्री मीटर रह जाएगा, वो आपको ध्यान देना है। उसके बाद हमें कुछ यहाँ पर माउंट्स मिल रहे हैं अलग-अलग साइज़ के, और कुछ हमें यहाँ पर थ्री एम के यहाँ स्टिकर्स मिल रहे हैं और SJCam का स्टिकर है और साथ में ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। तो गाइस चलिए देखते हैं अब इस कैमरा के फीचर्स क्या-क्या हैं, क्या-क्या यूज़ है, अब तो चलिए देखते हैं। चलिए दोस्तों एक बार इस कैमरे के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में बात करते हैं। तो ये एक फ्रंट स्क्रीन दे रखी है, थ्री लाइट्स ऑप्शन है, इसका ये लेंस है, यहाँ पर ये यूएसबी पोर्ट है चार्जिंग का, ये मेमोरी कार्ड स्लॉट, ये इसका स्पीकर और ये बैक स्क्रीन और ऑन ऑफ बटन और ये आपका Settings बटन है और ये शटर बटन है। और नीचे ये आपको जो स्लॉट दे दे रखा है ये इसका बैटरी स्लॉट है, तो ये रिमूवेबल बैटरी है यहाँ पर। तो दोस्तों इसकी जो बैटरी है वन थाउजेंड एम एच, जैसे मैंने बताया था आपको, और बैटरी को चार्ज करने में चाहे ये हो चाहे गोप्रो हो, दो से तीन घंटे लगते हैं। और ये इसका फिक्स बेस माउंट है, सो जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि let's suppose अगर आपने फिक्स बेस माउंट लिया, आप इसको यहाँ लगाइए और इसको आपको जहाँ पर भी लगाना आप यहाँ ऐसे लगा के और आप इसको यहाँ से फिक्स करके लगा सकते हैं। सो दोस्तों अभी ये कैमरा मैंने ऑन कर लिया है और एक बार आप देखते हैं कि जैसे कि आप ये देख रहे हैं जो फ्रंट स्क्रीन पे आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर कि ये जो टाइमिंग है वीडियो का और ये आपका बैटरी बटन है। और अभी जैसे अभी Car mode पे है तो ये ऑप्शन आ रहा है Car mode का। तो सबसे पहले देखते हैं सेटिंग बटन में क्या है। तो सेटिंग बटन में आप जाते हैं तो आपको क्या क्या दिख रहा है, आपको रेजोल्यूशन दिख रहा है यहाँ पर, loop recording, F O V, low light mode, W D R gyro sensor है जिसको आप ऑफ और लो और हाई कर सकते हैं। इसके बाद ऑडियो ऑप्शन है जिसको आप और ऑफ और ऑन कर सकते हैं, volume, time step, video file आपको कौन सा फॉर्मेट चाहिए, बिट रेट, शार्पनेस। सो ऐसे आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। सो दोस्तों जो भी आप ऑप्शन चूज़ करेंगे उसके यहाँ पर Settings आएगी। Let's suppose मैं इसको यहाँ से नीचे से स्वाइप करता हूँ तो मेरे पास ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पर। तो आप ऑप्शन में यहाँ पर देख रहे हैं जैसे कि आपको video, video lapse, slow recording, ये सब ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पर। तो let's suppose अगर मैं यहाँ पर इसको स्टिल पे जाता हूँ तो फिर अगर मैं यहाँ Settings पे जाता हूँ तो मुझे अकॉर्डिंगली उसी के यहाँ पर सेटिंग ऑप्शंस दिखेंगे।
और अगर आप स्टिल पे जाते हैं तो आप इसको आप यहाँ पर जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन दिख रहे हैं जिसमें वीडियो है, वीडियो लैप्स है, स्लो रिकॉर्डिंग ऑप्शन है, फोटो लैप्स है, बर्स्ट मोड है जिसमें आप एक बार क्लिक करेंगे और मल्टीपल क्लिक्स फ़ोटोज़ आपकी क्लिक होंगी, और वीडियो प्लस फ़ोटो है, Car mode है और अंडर वाटर है। तो ये Car mode मुझे बहुत एक अफेक्टिव लगता है यहाँ पर, तो इसको देखते हैं कैसे यूज़ करते हैं। सो, दोस्तों Car mode के लिए आपको यहाँ क्या करना है, आपने यहाँ पर ऑप्शंस में आप जाएंगे और आप यहाँ पर Car mode पे जाएंगे और Car mode ये आपका ऑन हो गया। अब आप इसको यहाँ से कैमरे को आप ऑफ़ कर दीजिए। अब जब आप इसको कैमरे को आप अपना कार के डैशबोर्ड पे लगाएंगे और इसकी जो चार्जिंग वायर है आप इसको जो अपने कार के लगाएंगे यहाँ पर कार में, तो आप इसको जैसे ही यहाँ पर लगाएंगे, जैसे आप इग्निशन ऑन करेंगे, सो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो कैमरा है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो गया और वीडियो आपकी इग्निशन ऑन करते ही ऑन हो जाती है। सो दोस्तों जो सबसे अच्छा फीचर मुझे इस फ़ोन का लगता है वो है Wi-Fi और फ़ोन के थ्रू कनेक्ट। सो उसके लिए आपको क्या करना है, या मैंने टॉप टू डाउन इसको स्वाइप किया है, मैं Wi-Fi बटन पे जाऊंगा और ये Wi-Fi ऑन हो जाता है। अब आपको अपने फ़ोन में ये SJCam की ऐप डाउनलोड करनी है जो कि आपके बॉक्स के कवर पे क्यू आर कोड से भी आप कर सकते हैं। सो, अभी हम क्या करेंगे, हम इसको कनेक्ट टू द कैमरा करेंगे और अब आप इस फ़ोन में आप जो भी रिकॉर्ड कर रहे हैं वो आपके मोबाइल पे आ जाएगा। और द बेस्ट फीचर इज़, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपके पास ऑप्शन भी हैं, आप यहाँ पर ऑप्शन भी चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पर जाके मीडिया लाइब्रेरी में भी जा सकते हैं और यहाँ से आप उसको इमेज को डाउनलोड भी कर सकते हैं, प्ले करके भी दे सकते हैं। सो अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और आप उसी वक्त इसको देखना चाहते हैं कि ये कैसी वीडियो आई है, कैसी फ़ोटो है, आप डायरेक्टली उसको फ़ोन में देख सकते हैं। सो, दोस्तों ये कुछ बेसिक फीचर्स मैंने आपको इस एक्शन कैम के बताए हैं जो कि है SJ6 Legend action camera with 4K। Hope आपको ये जो फीचर्स और Specifications से मदद मिलेगी जब आप अपने लिए कोई अपना actioncamera ख़रीदेंगे। तो चलिए अब मैं इसको एक बार डे लाइट और एक लो लाइट में कुछ वीडियो कैप्चर करके कुछ सैम्पल्स इस वीडियो में ऐड कर देता हूँ, जिससे आप इसकी वीडियो क्वालिटी भी आप देख सकेंगे।
तो दोस्तों होप आपको ये वीडियो पसंद आई है और आपको यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। सो दोस्तों, तब तक take care, stay safe, bye bye.